हेलो गाइस, गुड मॉर्निंग। और देखिए सुबह की शुरुआत हो चुकी है। ये वीडियो है फ्राइडे का और फ्राइडे को मैं अपने husband के लिए lunch की तैयारी कर रही हूँ। और यहाँ पे मैं बना रही हूँ राजमा की सब्ज़ी। तो मैंने ये टमाटर ग्राइंड कर लिए हैं और इसमें मैंने एक हरी मिर्च भी डाल दी है। और मैंने राजमा बॉईल कर लिया है, तो मैं कढ़ाई में बनाऊंगी, कुकर में भी बना लेती हूँ और आज कढ़ाई में बनाया। उसमें मैंने हल्दी डाल दी है, लाल मिर्च एक चम्मच और सूखा धनिया एक चम्मच और थोड़ी सी डालूंगी हींग। उधर में मैंने रिफाइंड में वो सॉरी कढ़ाई में रिफाइंड लगा दिया है। रिफाइंड अच्छे से गर्म हो रहा है, फिर मैं इसमें तड़का लगा दूंगी। वो सारे मसाले मैं टमाटर में डाल लेती हूँ या फिर इसको पानी में घोल के, तो मसाला क्या है जलते नहीं है, अच्छे से भुन जाते हैं। और इसमें मैंने नमक भी डाल दिया है। मैं कोशिश यही करती हूँ नमक मतलब भून मतलब कढ़ाई में इस तरह से ही डालूँ कि नमक भुन जाए, क्योंकि कच्चा नमक नुकसान देता है। अब मैंने ये टमाटर की ग्रेवी छोड़ दी है, इसको अच्छे से भूनने दूंगी और ये अच्छे से जब भुन जाएगा, तेल अलग हो जाएगा, ग्रेवी अच्छे से भुन जाएगी, तभी मैं इसमें राजमा ऐड कर दूंगी। थोड़ा थोड़ा सा मैंने पानी ऐड कर दिया। अब इसको चलाते रहेंगे अच्छा सा, अच्छे से देखिए भुन गया है। उधर मैंने चावल चढ़ा दिए हैं और ये राजमा देखिए कितने अच्छे से बॉईल हुआ है, बिल्कुल फैस गया है। और थोड़ा सा ही हम तीन लोग खाने के लिए, इसीलिए थोड़ा सा ही मतलब राजमा भिगोया था। और मैं इसमें दो एक आलू भी मैंने मैश करके डाल दिए हैं। सिंपल राजमा भी बना लेती हूँ, उड़द राजमा, और लेकिन थोड़ा आलू डाल के मुझे अच्छा लगता है। मुझे बिल्कुल सिंपल राजमा पसंद नहीं है। अब देखिए राजमा की सब्ज़ी मेरी बन गई है। अब मैंने हरा धनिया डाल दिया है काट के और मेरी सब्ज़ी ये रेडी हो चुकी है। और आज सुबह lunch में राजमा की सब्ज़ी है, चावल है और रोटी। सिंपल सा खाना मैंने बनाया है। और दाल कोई दाल बनाती तो उसके साथ में सूखी सब्जी भी बनाती है। देखिए कितनी अच्छी बनी है। अभी थोड़ी सी पतली लग रही है, रखने के बाद में सही हो जाए। मैंने टिफ़िन में निकाल दी है क्योंकि ये थोड़ी ठंडी हो जाए। अब यहाँ पे मैं रोटियाँ बना ले रही हूँ। मेरे husband केवल दो रोटियाँ लेके जाएंगे, तो आज मुझे कुछ अलग से सफाई काम करना था, तो मैंने मम्मी की भी रोटी सेक कर रख दूँगी, क्योंकि मम्मी बोल रही थी मेरी भी रोटी सेक के रख देना और मुझे फिर सफाई वगैरह में लग जाऊंगी तो इतना टाइम नहीं मिल पाएगा।
अब यहाँ पे मैंने इनका lunch पैक कर दिया है, इसमें रोटी रख दी है, चावल है, खीरा काट के रख दिया है, आधा नींबू रख दिया है। अब ये चले जाएँगे अब स्कूल, फिर लग जाऊँगी अपने घर के कामों में। ये देखिए, ये मैंने खीरा रख दिया है और फिर मैं अपने घर के कामों में लग गई हूँ। ये देखिए, पूरा किचन अभी फैला हुआ पड़ा है और फिर मैं अभी सब कुछ साफ़ कर लूँगी। उधर मैंने पोंछ दिया है, उधर जो खाना बनाया है वो एक साइड में रख दूँगी और ये सारे बर्तन वगैरह इकट्ठे कर लूँगी। तभी क्या है, इनको बाद में साफ़ कर लूँगी। और ऊपर ये डिब्बे वगैरह सब पोंछ दिए हैं मैंने, क्योंकि मैं जब किचन में काम करती हूँ तो जैसे मेरी सब्ज़ी पक रही है तो आटा लगा लिया, आटा लगा हुआ है तो खाली खड़ी नहीं होती हूँ थोड़ा थोड़ा काम करती रहती हूँ। और ये भगवान नहला के चले गए तो ये भगवान जी के कपड़े ही मैं इसमें रख दूँगी बर्तन में। इनको नहाने के बाद में मम्मी या मैं धो दूँगी धो दूँगी। इनको नहाने से पहले नहीं धोते, नहा के ही धोते हैं भगवान जी कपड़े। और इनको इतनी जल्दी होती है, कभी धो जाए तो बात अलग है, वरना ये ऐसे ही रख जाते हैं। अब यहाँ पर मैं अपने किचन को क्लीन कर लूँगी, पूरे घर की डस्टिंग करनी होगी, सारा काम वो सब करती रहूँगी। और आप लोग प्लीज़ कमेंट में ज़रूर बता दिया करो कि मेरा वीडियो कैसा लग रहा है, एक लाइक ज़रूर कर देना। और आप वीडियो देखते ही देखते लाइक कर दिया करो, क्योंकि आप लोग भूल जाते हो। और अभी कोई भी मेरे सब्सक्राइबर भी ज़्यादा नहीं है तो प्लीज़ मुझे सपोर्ट करना, ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को लाइक करो, शेयर करो। अब देखिए यहाँ पर ये सब husband पूजा करके जा चुके हैं। ये थोड़ा सा मतलब घर बरामदा ऐसा नहीं है कि बिल्कुल बिगड़ जाए, क्योंकि इसमें मम्मी लेटती हैं इस वाले रूम में तो भी कोई दिक्कत नहीं होती है, बरामदे में कोई होता ही नहीं है। और ये देखिए दूध पीती जा रही हैं बोतल से, और ये होठ छूती रहती है, इनका ये रोज़ का है, ये उठ गई हैं। फिर अब मैं आ गई हूँ, ये मैंने मीशो से मंगाया था स्पाइस रैक, ये मुझे दो सौ रुपये का पड़ा और काफ़ी अच्छा है और कम जगह में इसमें काफ़ी सामान अरेंज हो जाएगा अच्छे से, और देखने में भी खूब अच्छा लग रहा था। ये देखिए मेरे जो कंटेनर है और ये चीनी पत्ती का डिब्बे हैं और ये पीछे थोड़े से अचार वचार रखा हुआ है नींबू का, और एक में काला नमक है, हींग की डिब्बी, सफ़ेद नमक, फलारी नमक, देसी घी, ये सब कुछ यहाँ पे अरेंज हो गया अच्छे से। मैंने किचन बिल्कुल सेट कर दी है। अब यहाँ पे मैं ये सब डस्टिंग कर लूँगी क्योंकि बरामदा खुला हुआ है, बहुत धूल आती है। और ये जो सोफ़ा के कवर होते हैं कुछ भी, इन पे बिल्कुल अलग से ही दिखाई पड़ने लगती है। तो झाड़ दो और फिर झाड़ू वगैरह लगाओ, पोछा वगैरह, तो एक अंदर से मन में सुकून सा लगता है और ख़ुद में ही बहुत अच्छा लगता है अपने घर को साफ़ सुथरा देख के। और एक ठंडक सी फील होती है जब हमारा घर गंदा होता है तो ऐसा मन बिल्कुल ऊबता है, ख़राब लगता है और ऐसा लगता है जैसे मानो कितनी तेज़ गर्मी पड़ रही हो।
बिल्कुल देख के ही अच्छा नहीं लगता है। यहाँ पे मैंने बेडशीट वगैरह सब सेट कर दी है। अभी चादर फोल्ड करके रख दी है, इसको रख दूँगी। यहाँ पर देखिए कुछ भी आज ख़राब नहीं हुआ है। मैं रात को वैसे भी ज़्यादा ज़्यादा से ज़्यादा काम करके ही सोती हूँ ताकि सुबह में घर एकदम फैला हुआ नहीं पड़े। क्योंकि मिले, क्योंकि हमारे घर पे क्या होता है, हमें पहले किचन में जाना पड़ता है इनके लिए खाना बनाने के लिए। जैसे कुछ घर ऐसे होते हैं जिनमें husband का सुबह जाना नहीं होता जल्दी से तो वो लेडीज़ें क्या करती हैं, झाड़ू पोछा क्लीनिंग वगैरह अपने घर की कर लेती हैं। और मेरे घर में क्या है, ये छः चालीस पर निकल जाते हैं तो सबसे पहले मुझे किचन में ही जाना पड़ता है। और मेरा घर बहुत ज़्यादा फैला हुआ पड़ा हो तो मुझे अच्छा नहीं लगता कोई आ जाए तो इसलिए मैं कोशिश यही करती हूँ रात को ज़्यादा से ज़्यादा काम करके ही सोऊं, जिससे सुबह को घर फैला हुआ ना हो। और यहाँ पर देखिए, फिर से मेरे husband ने फूल वगैरह डाल दिए हैं। ये कितना सुंदर लग रहा है, ये मैंने बनाया है बोतल को कट करके। आप लोग ज़रूर बताना आपको कैसा लगा। और इसमें मनी प्लांट मैंने रख दी है, काफ़ी अच्छी ग्रो हो रही है उसकी। अब यहाँ पे पूरा किचन सेट कर दिया है। ये भगवान जी कपड़े मम्मी ने धो दिए हैं, रख दिए हैं अभी। इनका पानी निचोड़ जाएगा, फिर इनको मम्मी बाहर फैला देगी। और यहाँ पे मैं अब झाड़ू लगाने लगी हूँ, सब जगह पर झाड़ू लगा लूँगी और पोछा लगाना है। और मैं जल्दी जल्दी अब काम करने लग, कर देती हूँ। दस बजे तक मैं फ्री हो जाती हूँ नहा धोकर, क्योंकि दस बजे क्या है मेरी बेटी का <laughs> मतलब है इतनी छोटी थी सी एन सी क्लास में है, लेकिन अभी क्या है उसकी स्कूल की छुट्टी पड़ गई है तो उसका ऑनलाइन वर्क आ जाता है तो वो मुझे बैठ के कराना होता है। स्कूल में क्या होता है बच्चे चले जाएँ तो टीचर की ज़िम्मेदारी हो जाती है उनको कैसे काम कराना है कैसे नहीं, वो अपना देखते रहते हैं। लेकिन घर पर क्या है दस बजे आ जाता है वर्क तो मुझे देखना पड़ता है। अभी मेरी बेटी बहुत छोटी है, उतनी समझदार भी नहीं है, तो अगर मैं बैठ के नहीं कराऊँ तो वो काम भी नहीं करेगी। और दूसरी बात वो कॉपी वॉपी भी फाड़ लेती है, इरेजर से जब मतलब मिटाती वगैरह है तो कॉपी फट जाती है उसकी। तो इस चक्कर में मैं उसको लेके ही बैठती हूँ, उसका सारा काम कराती हूँ। तो दस बजे तक मैं फ्री हो जाऊँ तब तो ठीक रहता है, अगर मैं फ्री नहीं हो पाई तो फिर और ज़्यादा लेट हो जाएगा। तो मैं दस बजे तक, अभी टाइम तो नौ बज रहे हैं, मैं नहाना धोना मेरे पूजा वगैरह सब साढ़े नौ बजे तक हो जाएगी। लेकिन आज मुझे अपनी मतलब जो बाथरूम होता है उसको उसको क्लीन करना है, अपनी जो फ्लैश वगैरह है उसको क्लीन करना है, फिर हेयर वॉश कर लूँगी तो थोड़ा टाइम लगेगा, तो दस तो बज ही जाएगा मुझे आराम से। यहाँ पे देखिए मैंने बिल्कुल पोछा लगा दिया है, मेरा घर बिल्कुल क्लीन हो गया, बहुत सुंदर लग रहा है। इस समय मेरी बेटी अभी नीचे खेलने चली गई है बाहर घूमने के लिए। अब देखिए उसका वर्क आ गया है, वो काम पे लग गई है, अभी नहाई भी नहीं है, काम आ गया था तो कह रही मम्मा लाओ मैं ये सारा काम अपना पहले कर लूँ। इसको थोड़ा शौक भी लगता है, ये करने लगी है ना, लिखने लगी है तो इसको बहुत शौक लगता है। थोड़ा सा मैं ये कह देती हूँ बेटा आपकी फ़र्स्ट आ जाएगी, जल्दी जल्दी काम कर लो, तो इस चक्कर में ही बहुत जल्दी जल्दी काम कर लेती है। अब देखिए मैं नहा ली हूँ, इसका काम करा रही हूँ, इसके पास में बैठी हूँ। फिर ये लास्ट काम रह गया था कलर करना। मैंने अपने बाल खोल लिए हैं क्योंकि हेयर वॉश किया था तो थोड़ा गीले गीले हो गए थे। पूजा पाठ मेरा हो गया है, सब कुछ हो गया है। अब इसको मैंने रेडी कर दिया है। आज इसके बाल नहीं धुले थे मैंने क्योंकि थोड़ा देर हो गई थी, साढ़े ग्यारह का टाइम हो चुका था इस टाइम पर। तो मैंने इसके बाल ऐसे ही मतलब नहला दिया था इसको, बाल नहीं धोए थे इसके, रोज़ नहीं धोती हूँ मैं इसके बाल। और अब मैं कुछ नाश्ता कर लूँगी और मिलते हैं अब नेक्स्ट ब्लॉग में। आप लोग कमेंट ज़रूर करना, लाइक ज़रूर करना, मेरा वीडियो कैसा लगा मुझे ज़रूर बताना। ये देखिए प्यार कर रही हैं। और फिर अब मैं नाश्ता कर लूँगी, खाना वाना थोड़ी देर से खाएंगे। Bye bye guys.